हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ का Social Science का जो sample paper है, unit test का, periodic test का, उसको देखने वाले हैं। इससे पहले साइंस का sample paper हम कर चुके हैं, बाकी सभी सब्जेक्ट के भी sample paper हम कर लेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। टाइमिंग इसका एक घंटे होने वाला है और मार्क्स जो है वो ट्वेंटी मार्क्स का आपका एग्जाम होने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों का हम साथ में करेंगे। तो क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कहा गया, मेरा मित्र एक ऐसे देश में है जिस कि भारत के साथ भूमि सीमा नहीं है। मतलब कि क्या कहा जा रहा है कि आपको ऐसा देश, देश की पहचान करें। ऐसा देखो क्वेश्चन को समझो क्या कहा जा रहा है कि आपको भारत की बॉर्डर जो टच होता है ना, दूसरे कंट्री इंटरनेशनल जो बॉर्डर टच होता है, ऐसा देश बताना है जिसका इंटरनेशनल बॉर्डर टच ना हो। तो देखो भूटान से ये भारत का बॉर्डर टच होता है, बांग्लादेश से होता है, नेपाल से होता है, ताजिकिस्तान ये यहाँ से भारत का जो बॉर्डर है वो टच नहीं होता। तो उसने यही कहा है कि ऐसा देश बताओ, मेरा दोस्त ऐसे देश में रहता है जो भारत भूमि को टच नहीं करता है। तो क्या हो जाएगा, बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कहा गया है, निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान सभा का सदस्य नहीं था? तो भीमराव अंबेडकर जी थे, राजेंद्र प्रसाद, जयपाल, सब ये सब क्या थे, जो भारत संविधान बना था उस समय उसके सदस्य थे सभा के। लेकिन महात्मा गांधी यहाँ पे आंसर डी करेक्ट हो जाएगा कि महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। आप टाइल, टेल का मतलब यहाँ पे टाइल है कि टाइल से क्या समझते हैं? तो राज्यों को जो सीधा कर दिया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, टाइल कहते हैं। तो राज्यों को दिया जाने वाला सीधा कर यहाँ पे क्या हो जाता है, टाइल हो जाता है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर फोर, अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज कितने स्टेट में विभाजित था? कितने स्टेट में विभाजित था? तीन स्टेट में विभाजित था, first, second and third state में। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, सॉरी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, ये सारे क्वेश्चन वन वन मार्क्स के हैं। कौन सा देशांतर भारत के मानक मध्याह्न रेखा को प्रतिनिधित्व करता है? तो कौन सा होगा, 82 डिग्री 30, ये वाला यहाँ पे, ये आपको याद करना है। पूर्व का देशांतर अच्छे से याद कर लीजिएगा, बहुत इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। मानक समय क्या है और भारत में ही 82 वाला क्यों यूज किया जाता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। अब देखते हैं इंग्लिश मीडियम में। क्वेश्चन फर्स्ट देखते हैं पहले। My friend has from a country that does not share a land boundary with the India, identify the country, Tajikistan. इसका आंसर हो जाएगा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which among the following is not a member of the constitution. तो यहाँ पे महात्मा गांधी, नोट का ध्यान रखना कि नोट कहा गया है कि नोट कौन, कॉन्स्टिट्यूशन जो मेंबर है उसके कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो हुई थी उसके मेंबर कौन नहीं है, तो यहाँ पे हो जाएगा महात्मा गांधी। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या कहा, what do you mean by the tallage. Tallage का मतलब क्या है, tax paid directly to the state. तो ए आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ में, in how many state was French society divide in the eighteen century. French, जो फ्रेंच सोसाइटी थी एटीन सेंचुरी में कितने में डिवाइडेड थी, कितने स्टेट में, थ्री स्टेट में डिवाइड थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देखो क्या कहा गया है यहाँ पर।
Which longitude represent the standard meridian of India? तो longitude of 82 degree 38 east, ये याद कर लीजिएगा आप अच्छे से। अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, जनमत संग्रह क्या है? जनमत संग्रह एक प्रत्यक्ष वोट है जिसमें पूरे मतदाताओं में से किसी विशेष प्रस्ताव को स्वीकार और अस्वीकार करने के लिए कहा जाता है। यह एक नए संविधान, कानून या किसी विशेष सरकारी नीति को अपनाया, अपनाना हो सकता है। देखो क्या कहा गया है कि जनमत संग्रह की जिसमें लोगों का संग्रह, जो लोगों मेजोरिटी वोट होते हैं ना, वो कहा गया है कि जनमत संग्रह एक प्रत्यक्ष वोट है जिसमें पूरे मतदाताओं में से किसी विशेष प्रस्ताव को स्वीकार करना या उसे अस्वीकार करने के लिए कहा जाता है कि जनमत की सहमति हो या असहमति हो, ठीक है। और इसके द्वारा कोई नया संविधान, कानून या विशेष सरकारी नीति को अपनाया जा सकता है। ये क्वेश्चन 2 मार्क्स का है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 देखो क्या कहा गया, सामंती व्यवस्था क्या थी? सामंती व्यवस्था क्या थी, ये भी 2 मार्क्स का है। एक ऐसी व्यवस्था जिसके तहत सैन्य और श्रम सेवाओं के बदले जमींदारों को जमीन दी जाती थी। सामंती व्यवस्था, सामंती व्यवस्था देखो क्या है, जिसके अंदर कि सैन्य या श्रम सेवा, कुछ काम आप जैसे कि ये काम कर लो इसके बदले आपको थोड़ी सी जमीन दी जाएगी, तो ऐसे सैन्य या श्रम सेवाओं के बदले जमींदारों को जमीन दी जाती थी। उन्हें क्या क्या, या तो कुछ सैनिक दे दो या कुछ श्रम करवा लो उनसे, और उसके बदले क्या मिलेगी उनको, जमीन मिलेगी। क्वेश्चन नंबर 6 देखो, what is referendum? A referendum is a directly vote in which the entire electorate is asked each accept or reject particular proposal. It may be the adoption of the new constitution, a law and the specific government policies. Question number 7 देखो क्या है। Question number 7 is what is the feudal system? It was a system under which land was granted to the landlord in return for military or labor service. Question number 8 देखिए क्या कहा गया है, किसी देश में लोकतंत्र किसी व्यक्ति की गरिमा को कैसे बढ़ाता है, 3 बिंदु बताइए। 3 मार्क्स का ये क्वेश्चन है कि किसी देश में जो लोकतंत्र है वो किसी व्यक्ति की गरिमा को किस तरह से बढ़ाता है। तो देखो क्या कहा गया, लोकतंत्र रा-, राजनीति समानता के सिद्धांत पर काम करता है। लोकतंत्र में क्या होता है, समान है ना, सभी लोग तो समानता के सिद्धांत पर कार्य करता है, इसलिए सभी नागरिकों की स्थिति समान होती है, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, शिक्षित हो या अशिक्षित, मतलब सभी को वोट डालने का अधिकार है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, कुछ भी हो, उसे वोट डालने का अधिकार है, बस अडल्ट होना चाहिए, 18 से ऊपर होना चाहिए। लोग शासन के अधीन नहीं होते, वे स्वयं के शासक होते हैं, मतलब जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन, मतलब कि ये नहीं है कि कोई उनको फोर्स नहीं कर सकता कि इसको वोट दो उसको वोट दो, वो अपना वोट खुद डिसाइड कर सकते हैं। शासन को लोगों की इच्छाओं और ज़रूरतों के अनुसार शासन या काम करना होता है। यदि लोगों को शासन पसंद नहीं आता तो वो अपने चुनाव के माध्यम से इसको बदल सकते हैं। तो देखो अगर लोगों को पसंद नहीं आया, किसी को वोट दिया और लोगों को पसंद नहीं आया, उसने काम नहीं किया, तो अगले बार जब वोट होगा तो वो उसे हटा भी सकते हैं। तो ये होता है लोकतंत्र किसी व्यक्ति, इसी तरह से लोकतंत्र किसी व्यक्ति की गरिमा को बनाकर रखता है।
क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं पहले, फ्रांसीसी क्रांति का फ्रांसीसी लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, इसकी व्याख्या कीजिए। 3 नंबर का क्वेश्चन है ये। तो देखो क्या कहा गया था, फ्रांसीसी क्रांति के अंदर लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा उसके बारे में बताना है। तो तलाक को कानूनी बना दिया गया था, इससे महिला और पुरुष दोनों पर ही लागू किया गया था। महिलाएँ अब नौकरियों के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता था, वे कलाकार बन सकती थी तथा छोटे व्यवसाय चला सकती थी। तो देखो क्या कहा, पहले तो ताल, जो तलाक होते थे उनको कानूनी कर दिया, महिला और पुरुष दोनों ही इसके लिए मतलब दोनों के लिए सेम रूल था। महिलाएँ क्या कर सकती थी, नौकरी कर सकती थी, उनके लिए प्रशिक्षण उनको पढ़ाया जा रहा था, वे कलाकार बन सकती थी, छोटे व्यवसाय भी चला सकती थी। उसके बाद 1791 का संविधान मनुष्य और नागरिकों के अधिकारों की घोषणा के साथ शुरू हुआ। इनसे घोषणा की अभिव्यक्ति या राय की स्वतंत्रता और कानून के समक्ष समानता, जन्म के से प्रत्येक मनुष्य का स्वभा-, स्वाभाविक अधिकार, मतलब कि देखो कि अपनी व्यक-, अपनी अभिव्यक्ति देना, अपनी राय देना, कानून सबके लिए समान होना, ये, ये एक व्यक्ति का जन्म सिद्ध अधिकार है, इसे छीना नहीं जा सकता। थर्ड क्या है, फ्रांसीसी शहरों में समाचार पत्र, पर्चे, मुद्रित चित्र लगातार दिखाई देते थे, वहां से ग्रामीण इलाकों में चले गए। फ्रांसीसी जो शहर थे वहाँ पे समाचार पत्र, पर्चे या मुद्रित चित्र लगातार दिखाई देते थे, वो, अ, शहरों से कहाँ पर हो गए, गाँवों में भी चले गए। इन प्रकाशन से देश में हो रही घटनाओं और परिवर्तनों का वर्णन और चर्चा की गई। तो जो गाँव में लोग रह रहे थे उनको भी इन चीज़ों की इन्फॉर्मेशन मिलने लगी। तो ये, ये बदलाव आया है फ्रांसीसी का जो युद्ध हुआ था, या ये कहते हैं कि जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी उसका ये लोगों पर प्रभाव पड़ा। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं एक बार इंग्लिश मीडियम में, 3 मार्क्स के हैं। How does democracy in country enhance the dignity of an individual state? 3 point. Okay, देखो क्या कहा गया है, 3 पॉइंट्स यहाँ पे समझते हैं हम। देखो क्या कहा गया है, डेमोक्रेसी अभी समझाया है, अब रीड करती हूँ। देखो पहले आप इसलिए हिंदी मीडियम में भी जब पढ़ा रही हो तो, तो सुन लिया करो, जिससे कि क्या होगा समझ में आ जाएगा। Democracy is based on the principle of political equality. तो डेमोक्रेसी का बेस क्या है, Poli-, political equality. So all the citizen whatever rich और पुअर, एजुकेट और uneducated have the same status. सभी को सेम राइट है, सेम स्टेटस है। People are not subject of a ruler, they are ruler themselves. कोई उनको रूल नहीं करता, वो अपने आप को खुद रूल करते हैं। थर्ड पॉइंट देखिए, the ruler has to rule और work according to the wishes and need of the people. If the people do not like the ruler, they can change himself throughout the election. Election के दौरान अगर पसंद नहीं आता है तो नेक्स्ट इलेक्शन होंगे तो उनको चेंज कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, ये भी 3 मार्क्स का है। Explain the impact of the French revolution on the life of the people of French. क्या, अ, फ्रेंच के लोगों पर क्या असर हुआ फ्रेंच रेवोल्यूशन का, उसके बारे में आपको बताना है। तो देखो क्या है, Divorce was made legal, could be applied both women and women, women and men. Women could be now trained for job, could become artist और run small business. क्या कर सकती है, लीगल कर दिया गया डाइवोर्स को। उसके बाद में क्या कहा जा रहा है कि, अ, जो फीमेल्स थी उनको ट्रेन किया जा रहा है जॉब्स के लिए, आर्टिस्ट बन सकती है, बिजनेस कर सकती हैं अपना। The constitution of 1791 began a declaration of the right of man and citizen. It proclaimed that freedom of speech and opinion and equality before law were natural right to each human being try, being, being by birth. These could not be taken anywhere. मतलब कि उनको जन्म से ही कुछ अधिकार दिए जाने चाहिए, स्वतंत्रता का, बोलने का, है ना। तो इसके बारे में कहा गया। और थर्ड क्या है, newspaper, pamphlet and the printed picture appear steadily in the town in French. पहले कहाँ नजर आ रही थी, सिर्फ टाउन में। From there they travel into the countryside, मतलब कि वो छोटे छोटे शहरों में भी दिखने लगी, छोटे छोटे गाँवों में भी दिखने लगी। These publication describe and discuss the event and change taking place the country. मतलब उससे क्या हुआ, लोगों के बीच में जागरूकता हुई, चाहे वो गांव का हो चाहे वो शहर का हो। क्वेश्चन नंबर 10 देखो क्या कहा गया, किस महासागर का नाम भारत के नाम पर रखा गया है, इसका नाम भारत के नाम पर क्यों रखा गया, इसके दो कारण बताइए। तो 5 नंबर का क्वेश्चन है, थोड़ा एक्सप्लेन करके आप और, अ, डिस्क्राइब करके लिख सकते हैं। यहाँ पे हिमालय से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे अभी जो किस महासागर का नाम, ये तो ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा आसान क्वेश्चन है, लेकिन अच्छे से तैयारी जरूर करके जाइएगा। देखो क्या है, हिंद महासागर का नाम भारत के नाम पर रखा गया। भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके नाम पर एक महासागर का नाम रखा गया है। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी हिंद महासागर के विस्तार भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिम और पूर्व में स्थित है। हिंद महासागर इसके दक्षिण में स्थित है। तो आपको पता होना चाहिए, जैसे ये इंडिया का है तो यहाँ वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो सागर है, इसे हम क्या कहते हैं, हिंद महासागर कहते हैं। किसी अन्य देश की हिंद महासागर पर भारत जितनी लंबी तटरेखा नहीं है, किसी भी अन्य देश की जितनी भारत की तटरेखा है उतनी तटरेखा नहीं है। हिंद महासागर के शीर्ष पर भारत का केंद्रीय भारत, अ, का ट्रांस हिंद महासागर मार्ग पर बहुत महत्व राजनीतिक, राजनीतिक स्थान प्रदान किया गया है, रणनीतिक स्थान प्राप्त किया गया है। यह हिंद महासागर से भारत की प्रमुख स्थितियां हैं जो महासागर का नाम भारत के नाम पर रखने के लिए उचित ठहराती है। तो देखो, और इसके अंदर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रांसीसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, तो थोड़ा सा आप अच्छे से इसको रीड करके जाइएगा चैप्टर को। ये चैप्टर जो है इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10, फिफ्थ मार्क्स का है। Which ocean is named after India, give two reason as to why it named after India. क्या किसका नाम रखा गया है? The Indian Ocean is named after India. India is only the country which has the credit Of an ocean named after it. Okay, अब दो रीजन बताने हैं इसके। ये एक सैंपल पेपर है, इसी तरीके का पेपर आएगा, एग्जैक्ट ऐसा पेपर नहीं होगा, लेकिन आप अच्छे से तैयारी और रिवीजन यहाँ से कर सकते हैं। The Arabic Sea and the Bay of Bengal extend from the Indian Ocean lie to it the west and east of the peninsula and the Indian Ocean lie it south. No other country has long coastal line on the Indian Ocean as India. किसी अदर कंट्री की इतनी कोस्टल लाइन नहीं है जितने की इंडिया की है। The central location of India at the head of the Indian Ocean as provide India strategy location of the great significance along the trans Indian Ocean route. It is Indian imminent position in the India Ocean which justify the naming of the ocean after India. तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी सब्जेक्ट के सैंपल पेपर मिल जाएंगे, आप अच्छे से तैयारी करके अच्छे अच्छे मार्क्स लाइएगा और आपके मार्क्स जुड़ेंगे फाइनल में ये, तो अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। Thank you guys.